हेलो फ्रेंड्स, I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे दो इंजेक्शन्स के बारे में जिनके उपयोग करने से आपको काफ़ी सारे बेनिफिट्स मिलेंगे। आपका शरीर में जो ताकत है वो बढ़ने लगेगा, आपका जो कमज़ोरी है वो दूर हो जाएगा, आपका हाथ पैरों में जो दर्द है वो भी कम होने लगेगा। तो ये दो इंजेक्शन्स क्या है, इसका सारे डिटेल सारी जानकारी पाने के लिए आपको वीडियो पूरा देखना होगा, वीडियो स्किप नहीं करना है, वीडियो पूरा देखिए, ठीक है। क्योंकि हम आप लोगों का समय का ध्यान रखते हैं, इसीलिए लंबे वीडियो नहीं बनाते, शॉर्ट वीडियो में सारे डिटेल्स अपनी तरफ से समझाने की कोशिश करते हैं। और एक बात, अगर आप हमारे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, साथ में बेल आइकन क्लिक करो। तो चलिए शुरू करते। तो फ्रेंड, जब भी मौसम बदलते हैं, ठंड पड़ जाते हैं, तब हमारे शरीर में बहुत सारे प्रॉब्लम दिखाई देते हैं। चलने फिरने में दिक्कत आता है, थकान महसूस होता है, खुद को कमज़ोरी लगता है, चलने फिरने में कभी पैरों में दर्द, कमर दर्द, ऐसे घुटनों में दर्द काफ़ी सारे हो जाते, हाथ कँपने लगते, ऐसे नसों में काफ़ी सारे इस ठंडे के मौसम में हो जाते। तो ये सब प्रॉब्लम क्यों हो रहा है? क्योंकि ये सब प्रॉब्लम हो रहा है सिर्फ खाने पीने की वजह से। क्योंकि आजकल जो चीज़ें हम लोग खा रहे हैं, इसमें जितने मात्रा में प्रोटीन विटामिन हमारे शरीर में ज़रूरत होता है उतने मात्रा में नहीं मिल रहा है, क्योंकि मिलावट है। आजकल मिलावट का ज़माना है और मिलावट का खाना खा के हम लोगों के शरीर में जितने मात्रा में मिलना चाहिए था सही मात्रा में नहीं मिल रहा है, ठीक है। इसीलिए आपको खाने पीने में काफ़ी ध्यान रखना होगा। तो चलिए अब बात करें ये इंजेक्शन्स क्या है। तो ये जो इंजेक्शन है, एक का नाम है न्यूरोकाइंड प्लस, जो मैनकाइंड कंपनी का है, काफ़ी अच्छा है, काफ़ी पॉपुलर है। और दूसरा का नाम है न्यूरोबियन फोर्ट, ये भी इंजेक्शन काफ़ी पॉपुलर है, मार्क कंपनी का, ये भी काफ़ी अच्छा है। अब बात करिए दोनों क्यों और दोनों में अंतर क्या है। तो एक में क्या है, न्यूरोबियन फोर्ट जो है उसमें Mecobalamin आपको एक हज़ार माइक्रो मिलीग्राम मिलेगा और बाकी जो निकोटिनामाइड है, पायरिडॉक्सिन हाइड्रोक्लोराइड है, वो neurokind प्लस की तरह सेम है, इसीलिए उसका एमआरपी है सोलह रुपीज़। और neurokind प्लस जो है उसका, उसमें Mecobalamin आपको मिलेगा पंद्रह सौ माइक्रो मिलीग्राम और बाकी जो निकोटिनामाइड और पायरिडॉक्सिन हाइड्रोक्लोराइड वो दोनों सेम है और इसका एमआरपी है पच्चीस रुपये। ये है अंतर। तो आप बात करें इसका जो डोज है वो क्या है, क्योंकि ये जो इंजेक्शन है इसका डोज होगा, क्योंकि डोज जब भी आप ये इंजेक्शन लेने के लिए सोचेंगे तो उसी टाइम आप डॉक्टर के पास जाएंगे और डॉक्टर जो भी आपको सजेशन देगा, जैसे डोज तय करेंगे उसका हिसाब में आप डोज लीजिए, ठीक है। अगर पेशेंट का कंडीशन ज़्यादा ख़राब है तो डॉक्टर उसका डोज रोज़ाना भी दे सकता है या अल्टरनेटिव डे दे सकता है, या डॉक्टर ही तय करेंगे। बिना डॉक्टर से पूछ के ये दवा आप मत लीजिए, ठीक है। अब बात करें उसका साइड इफ़ेक्ट्स की, क्योंकि ये इंजेक्शन लेने के बाद कभी सर में चक्कर आ जाता है, कभी उल्टी हो जाता है, तो ये ज़्यादा नहीं है, उससे अगर ज़्यादा कंडीशन ख़राब हो रहा है तो आप डॉक्टर से संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। और एक बात इम्पोर्टेंट ध्यान रखना कि अगर कोई पेशेंट है जो ब्रेस्ट फीडिंग पेशेंट है, अपने बच्चे को दूध पिला रहा है या फिर प्रेग्नेंट वुमेन है, तो इन लोगों के लिए ये दवा जब भी आप लेने के लिए सोचेंगे तो तुरंत आप डॉक्टर से संपर्क ज़रूर करिए। बिना डॉक्टर के सलाह से कोई भी दवा ये दवा ना लें, ठीक है।
और एक बात, आप खाने पीने पे तो ध्यान रखेंगे, साथ ही साथ रोज़ाना कम से कम एक घंटा आपको मतलब एक्सरसाइज करना होगा, क्योंकि एक्सरसाइज करने से आपका शरीर जो है वो फ्लेक्सिबल रहेंगे, तब जाके ये सब प्रॉब्लम में आपको थोड़ा बहुत राहत मिल सकता है, ठीक है। इसीलिए शरीर को ठीक रखने के लिए खाना पीना में भी ध्यान रखो और साथ ही साथ एक्सरसाइज भी करो, ठीक है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए वीडियो यही ख़त्म करते हैं, मिलते हैं हम अगले वीडियो में। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिए और शेयर करिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। और भी काफ़ी सारे वीडियो है, आप लोग देखते रहिए।